Guys अगर आप लो बजट में एक Best Wireless Charger परचेस करना चाहते हैं देन आपको इस वीडियो में आपका Best Wireless Charger मिल जाएगा। वैसे मार्केट में बहुत सारे Wireless Charger Available हैं, लेकिन उन पर रिलाई करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अगर आप रॉन्ग Wireless Charger चूज करते हैं देन आपके फ़ोन डैमेज होने की बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। लेकिन गाइस इस वीडियो में मार्केट की top 5 most reliable wireless charger listed है, जो सेवन हंड्रेड रुपीज़ से लेकर टू थाउजेंड रुपीज़ में आ जाते हैं। तो अगर आपका budget one thousand to two thousand rupees है देन ये वाले चार्जर आपके लिए सबसे बेस्ट होंगे। तो guys to buy best low budget wireless charger, keep watching this video. And now without further delay let's get start the video. Guys अगर आप अंडर 800 रुपीज़ में एक Best Wireless Charger लेना चाहते हैं देन आप इस Ptron Bullet Wireless Charger को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन गाइस एक यूआई सर्टिफाइड चार्जर नहीं है, तो आपको इसे लेना है या नहीं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे गाइस यूजर रिव्यूज देखते वक्त देखा बहुत सारे यूजर्स इससे काफ़ी सेटिस्फाइड है। इस चार्जर की सबसे मेन एडवांटेज है इसकी लुक्स। ये काफ़ी slim and light weight device है एंड काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न लगता है, और इसकी एलईडी इंडिकेशन की वजह से ये चार्जर और भी ज़्यादा कूल लगता है। ये चार्जर अप टू 15 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। लेकिन गाइस इसकी मैक्सिमम पावर आउटपुट के लिए आपको QC 3.0 सर्टिफाइड एडाप्टर यूज़ करना पड़ता है, जो बेसिकली 9 वोल्ट 2 एम्प आउटपुट के साथ आता है, वरना इसकी चार्जिंग उतना फास्ट नहीं होगा। देन गाइस ये wireless charger second gen pure copper composite coil से बना है, जो कि इसके और एक एडवांटेज है। और इसकी स्मार्ट टेक्नोलॉजी की वजह से आपको हीटिंग प्रॉब्लम भी फेस नहीं करना पड़ता। एंड ये चार्जर फॉरेन ऑब्जेक्ट को भी काफ़ी अच्छे से डिटेक्ट कर लेता है। और इसे इसमें आप एट एम एम थिकनेस वाली केस के साथ भी अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं, लेकिन विदाउट केस इसमें चार्जिंग और भी अच्छे से होता है। इसके अलावा डिसेंट बिल्ड क्वालिटी भी आपको इससे मिल जाता है। तो गाइस मेरे ख्याल से ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, लेकिन इसकी क्यू आई सर्टिफाइड ना होना इसकी सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है। और गाइस अगर बात करें अंडर वन थाउजेंड रुपीज़ की सबसे Best Wireless Charger की, तो आपको सबसे पहले इस Raegr arc 400 Wireless Charger को देखना चाहिए। और एक क्यू आई सर्टिफाइड भी है, तो इसमें सेफ्टी भी इंश्योर हो जाता है। ये भी अप टू 15 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। लेकिन गाइस इस बजट में आप सभी Wireless Charger से अप टू 10 वाट के ऊपर चार्जिंग नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। ये चार्जर देखने में काफ़ी सिंपल है बट स्टाइलिश है, साथ ही काफ़ी कॉम्पैक्ट एंड स्लीक है। इसमें इंडिकेशन के लिए एक छोटा एलईडी प्रोवाइड किया गया है, साथ ही एंटी स्लिप सरफेस एंड अच्छी ग्रिप के लिए रबर पैड भी आपको देखने मिल जाता है। लेकिन इसके anti slip surface one of the best नहीं है, काफ़ी डिसेंट क्वालिटी का है। इसके अलावा गाइस ये Wireless Charger एबीएस मटेरियल से बना है, तो फायर रेजिस्टेंट होने के अलावा लो टेम्परेचर भी इंश्योर करता है। और इसके गाइस इसमें भी आपको फास्टेस्ट चार्जिंग स्पीड पाने के लिए 18 वाट की या फिर QC 3.0 adapter use करना पड़ता है। और प्राइस की बात करें तो ये चार्जर आपको 950 में मिल जाता है। और RAEGR के अलावा अंडर वन थाउजेंड रुपीज़ में Unigen Unipad भी एक काफ़ी अच्छा Wireless Charger हो जाता है। वेल इसकी प्राइस RAEGR से थोड़ा ज़्यादा है और एक्स्ट्रा कुछ फीचर्स भी नहीं है, तो आई थिंक RAEGR ही बेटर ऑप्शन है। लेकिन अगर आपको ए वाला चार्जर पसंद आता है देन आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। ये चार्जर बहुत ज़्यादा स्लिम है and fully matte finish design में आता है एंड ये भी अप टू 15 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। और इसे यूज़ करने के लिए QC 2.0 या फिर 3.0 अडेप्टर रिकमेंडेड है। और इसमें आपको एडवांस्ड सेफ्टी फीचर्स भी मिल जाता है, जो आपको over heating and short circuit जैसे इशूज से प्रोटेक्ट करता है। एंड इसके फॉरेन ऑब्जेक्ट डिटेक्शन भी काफ़ी अच्छे से काम करता है। एंड आप एट एम एम थिक केस के साथ भी अपने फोन को इसमें चार्ज कर सकते हैं। एंड बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये Wireless Charger भी एबीएस मटेरियल से बना है।
गाइस यहाँ तक अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को अभी के अभी एक लाइक कर दे एंड चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन भी ऑल पे सेट कर दे आगे और भी गैजेट से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। फोर्थ Wireless Charger आता है योटेक की तरफ से, YooTech F500। Guys ये Wireless Charger आपको अराउंड फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है और अगर आप थाउजेंड रुपीज़ से four hundred rupees extra spend करते हैं देन नो डाउट ये सबसे Best Wireless Charger होने वाला है। ये Wireless Charger mainly iPhones and Samsung phones के लिए डिजाइन किया गया है एंड 7.5 वाट एंड सैमसंग के लिए 10 वाट की चार्जिंग आपको इसमें देखने मिलता है। इसके अलावा इसमें 5 वाट चार्जिंग मोड भी आता है अदर क्यू आई इनेबल्ड डिवाइसेस के लिए। और अडेप्टर के लिए आप क्यू सी टू पॉइंट ओ या थ्री पॉइंट ओ अडेप्टर या कंपनी रिकमेंडेड कोई भी अडेप्टर यूज़ कर सकते हैं। आप रिकमेंडेड अडेप्टर की लिस्ट प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देन परफॉर्मेंस के अलावा ये Wireless Charger आपको काफ़ी अच्छा लुक्स भी प्रोवाइड कर देता है फोन स्क्रैचेस प्रोटेक्शन के लिए एंड सॉलिड ग्रिप के लिए। इस चार्जर के बोथ साइड आपको रबर पैड देखने मिलता है और चार्जर के अराउंड एक green LED indication light provide किया गया है। इसके अलावा सेफ्टी में भी ये चार्जर काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है, तो foreign object and over heating के बारे में आपको बिल्कुल टेंशन नहीं करना पड़ता। और गाइस ये चार्जर फोन केस के साथ भी चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन इसकी थिकनेस लिमिट है फोर एम एम तक और इसकी जो एलईडी इंडिकेशन है वो फोन रिकॉग्नाइज करने के बाद ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाता है, तो रात में स्लीप में भी डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट करता। और फिफ्थ चार्जर है ESR Wireless Charger। ये Wireless Charger आपको अराउंड टू थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाता है और इस चार्जर के और भी खास बात है इसके डिज़ाइन। गाइस अगर आप कोई ऐसा Wireless Charger चाहते हैं जिसे आप ऐसे फ़ोन स्टैंड भी यूज़ कर सकते हैं then this one is for you. इसमें भी थ्री चार्जिंग मोड्स आते हैं, ten watt, seven point five watt and five watt की। और अडेप्टर की बात करें तो आपको क्यू सी थ्री पॉइंट ओ या any P D compatible adapter use करना पड़ता है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी प्रीमियम लगता है और फोल्डेबल डिज़ाइन की वजह से काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। चार्ज करते हुए कोई वीडियो देखना या फिर वीडियो कॉल पे बात करना इसमें काफ़ी ईजी हो जाता है। और इसकी जो सॉफ्ट पॉलीयूरेथेन चार्जिंग पैड है वो आपके फ़ोन को स्लिप होने से प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा केस थिकनेस की बात करें तो आप up to five millimetre thick phone case के साथ भी अपने फ़ोन को इसमें चार्ज कर सकते हैं।